Hello everyone, welcome to Sameer Patel public school. तो बच्चों, आज हम class 2nd यानी कि class 2nd कक्षा दूसरी की बुक हमारी Hindi bhasha Bharti यानी कि हमारी किताब का नाम है Hindi bhasha Bharti का हम आज chapter 12 यानी कि chapter 12 करेंगे। तो chapter 12 में हमारा पार्ट 1 कंप्लीट हो चुका था ऋतुएं, तो आज हम part 2 स्टार्ट करते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं। तो बच्चों आप यहाँ तक देख सकते हैं, यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका था। तो आज हम थे इस पर। तो देखिए यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर थर्ड, अह, कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर दिया है वर्षा की, तो यहाँ पर आएगा बूंदे इतराती। क्या आएगा? बूंदे। देखिए मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पर बूंदे कहाँ लिखा है, वर्षा की बूंदे इतराती। ये देखिए यहाँ पर, तो देखिए आप यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर लिखा है वर्षा की बूंदें इतराती। तो ठीक है, यहाँ पर वर्षा की बूंदें, तो आपको सिर्फ ये इतना इतना लिखना है वहाँ पर, ठीक है। बूंदे ये आपको नोट करना है और वहाँ पर लिखना है, ठीक है। ये समझ में आ गया होगा आपको। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए नेक्स्ट ओढ़े छाता, नेक्स्ट है हमारा ओढ़े छाता ये बरसाती। तो यहाँ पर आएगा बरसाती, ओढ़े छाता या बरसाती। ये देखिए आपको यहाँ समझ में नहीं आ रहा तो मैं यहाँ पर भी बता देती हूँ आपको, ओढ़े छाता या बरसाती। ये देखिए आप यहाँ पर ये लिखना है आपको, ये सिर्फ इतना इतना, ठीक है, वहाँ पर कि ओढ़े छाता या बरसाती, ठीक है, ये लिखना है वहाँ पर आपको। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए बच्चों आगे, अब देखिए यहाँ पर बड़ी दिन छोटे आए, ठीक है, दिन छोटे आए मतलब बड़ी रात, यहाँ पर आएगा रात बड़ी दिन छोटे आए, यहाँ पर रात आएगा, ठीक है, यहाँ पर आपको रात लिखना है, रात बड़ी दिन छोटे आए। अब आते हैं नेक्स्ट, आग, ठीक है, आग बहुत सुहाए, आग का तापना, ठीक है, यहाँ पर आएगा तापना, ठीक है, आग तापना बहुत सुहाए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बता देती हूँ, ये भी आप यहाँ से लिख सकते हैं अगर आपको यहाँ पर समझ में नहीं आया तो, आग का तापना बहुत सुहाए। तो देखिए यहाँ पर आप ये देखिए तापना, ठीक है, सिर्फ ये लिखना है आपको वहाँ पर। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा बच्चों। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए अब यहाँ देखिए छाया सबको, ये देखिए यहाँ पर छाया सबको भाती, क्या भाती सबको? छाया सबको भाती। तो देखिए यहाँ की भी पंक्ति हम यहाँ से पूरी करेंगे, छाया सबको भाती। तो देखिए मैं आपको बताऊंगी, ये देखिए आपको सिर्फ ये लिखना है ठंडी छाया सबको भाती। ये देखिए ठंडी, ये लिखना है आपको यहाँ पर कि ठंडी छाया, ठीक है। यहाँ पर आपको लिखना है ठंडी छाया सबको भाती, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, जब जब गर्मी की ऋतु आती, ठीक है, जब गर्मी की ऋतु आती, ठीक है, जब गर्मी की ऋतु आती। तो यहाँ तक हमारा हुआ कंप्लीट बच्चों। तो यहाँ तक आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए आगे देखते हैं, ये देखिए आप यहाँ देखिए जोड़ी मिलाइए, ठीक है, तो जोड़ी मिलाइए। अब देखिए यहाँ पर दिया गया सूरज, तो सूरज ये देखिए यहाँ पर गर्मी देता है। अब देखिए बादल वर्षा देते हैं, ठीक है, वर्षा करते हैं। मोर पपैया गाते हैं, आंधी धूल उड़ाती है, ठीक है। इस तरीके से आपको ये जोड़ी बनाना है, ठीक है। तो जैसे ये बना तो बादल वर्षा लाते हैं, ठीक है, वर्षा करते हैं ना बादल। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से आपको जोड़ी बनानी है। मोर पपैया गाते हैं, आंधी धूल उड़ाती और गर्मी का उसके बाद ये बाकी एक तो जोड़ी बनी हुई है, बाकी हमको करना है। तो ठीक है, यहाँ तक मैंने आपको समझा दिया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर अ, पढ़िए और लिखिए। तो देखिए यहाँ पर ऋषि, तो यहाँ पर आपको ऋषि इसी तरीके से आपको यहाँ लिखना है ऋषि, ठीक है। सॉरी, ये देखिए यहाँ पर आपको इस तरीके से लिखना है ऋषि, ये देखिए, ठीक है, इस तरीके से आपको यहाँ पर लिख, तो देखो इसी तरीके से आपको यहाँ पर भी बस ये ही आपको यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर भी और यहाँ पर, और यहाँ पर ऋतु पढ़िए, ऋतु ऋतु ऋतु, ठीक है, कृषि कृषि कृषि, पृथ्वी पृथ्वी पृथ्वी, ठीक है। बस यही चीज़ आपको पढ़ना है, पढ़ पढ़ के लिखना है, ऋषि ऋषि ऋषि, ऋतु ऋतु ऋतु, इस तरीके से आपको लिखना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। अब देखेंगे हम यहाँ पर ब, पढ़िए समझिए और लिखिए, मतलब पढ़िए समझिए और लिखिए। तो पहले हम पढ़ेंगे। ये देखिए तृण, तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर अलग अलग दिया गया है, तो हमें यहाँ पर इसे जोड़ कर लिखना है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ देखिए आप, बस आप यहाँ को यहाँ पर लिखना है, ठीक है। अब पहले हम यहाँ पर लिखेंगे, ये देखिए तृण, देखिए वापस से बता देती हूँ, यही चीज़ हम यहाँ पर लिखेंगे ठीक है, और फिर इसे ही अब हम यहाँ पर इस तरीके से लगाएंगे और इसके बाद इसके बाद हम लिखेंगे त प्लस ये रा का रेफ प्लस ण, ठीक है, तृण। इस तरीके से आपको ये भी लिखना है। जैसे कृषक, तो यहाँ पर आप कृषक लिख देना और बाकी ये लिख देना, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये लिखना है यहाँ पर बराबर, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा बच्चों कि आपको किस तरीके से यहाँ पर लिखना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए अब हम आते हैं यहाँ पर। आप देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे हमारा जो देखेंगे आप, अ समान तुक वाले शब्दों को की जोड़ी बनाकर लिखिए, मतलब समान तुक वाले शब्दों की जोड़ी बनाकर लिखिए। तो ठीक है, यहाँ पर हम जोड़ी बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर छोटे तो मोटे, तो ये देखिए छोटे और मोटे किस तरीके से लिखेगा, इस तरीके से हमें सारे शब्द लिख। बरसात, ठीक है, बरसात, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप बरसात, बरसात में क्या, अब आपको यहाँ पर ढूंढना पड़ेगा, फिर आपको समझ में आएगा कि हमें क्या करना है, ठीक है। तो हम पहले ढूंढना, तो देखिए यहाँ पर अब हम यहाँ जोड़ी बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे छोटे का मोटा, अब देखिए बरसाती, तो बरसाती, अब हम बरसाती देखेंगे, ठीक है। तो देखिए बरसाती, तो देखिए अब यहाँ पर आप बरसाती तो इतराती, इस तरीके से मोटे का छोटे के मोटे। अब देखिए कांपना, कांपना यानी कांपना, तो यहाँ पर आएगा तापना, धूप कूप, रजाई सजाई, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ लिखना है। जैसे अब मैं ये वाला बता रही हूँ आपको बरसाती, तो आपको यहाँ पर लिखना है बरसाती, ठीक है। ये हो गया यहाँ तक क्लियर। अब हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको लिखना है इतराती, ठीक है। इस तरीके से आपको लिखना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कैसे दिया गया है, यहाँ और यहाँ, इस तरीके से आपको यहाँ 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 एक एक करके सारी जोड़ी बनाई हुई यहाँ पर लिखना है। अब देखिए बच्चों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे, ये देखिए आप यहाँ पर ब पढ़िए और समझिए। देखिए बादल, मेघ, घन, ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आया। तो देखिए यहाँ पर आप ये देखिए बादल, मेघ और घन, यानी कि तीनों चीज एक ही है, तीनों को ही बादल कहते हैं, तीनों को ही मेघ कहते हैं और तीनों को ही घन कहते हैं। तो बादल आप देख सकते हैं यहाँ पर बादल, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बादल, अगर इन तीनों में से कौन से भी वर्ड आ जाते हैं तो आपको घबराना नहीं है, आपको ये पता चलना चाहिए कि हाँ ये एक ही वर्ड है, ठीक है। और ये वही, अगर मेघ भी आएगा तो वो बादल और बादल भी आएगा तो वो बादल ही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सूर्य, रवि, सूरज। अब भले इसे सूर्य आए, रवि आए या सूरज आए, अगर कौन सा भी शब्द आता है तो वो सूरज ही है, ठीक है। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। अब देखिए आप नेक्स्ट पर, यहाँ देखिए आप पेड़, वृक्ष, तरु, यानी कि ये तीनों भी एक ही, ये भी पेड़ है और ये भी पेड़ है और ये भी पेड़ है। अगर हमारी बुक के अंदर कौन सा भी शब्द आगे पीछे आता है, मतलब जैसे कि अगर पेड़, पेड़, पेड़ नहीं, अगर वृक्ष आ गया तो वो भी पेड़ ही कहलाता है, ठीक है। तो इन तीन शब्दों शब्दों का हमें ध्यान रखना है। तो ठीक है बच्चों, यहाँ तक आपको समझ में आया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे। तो देखिए यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर सिक्स, पढ़िए, समझिए और लिखिए। तो देखिए देखिए यहाँ पर चलता, तो यहाँ पर दिया गया चलती, यहाँ पर देखिए ई की मात्रा चढ़ाई गई है इस तरीके से। तो यहाँ देखिए बहता, तो यहाँ पर बहती, ठीक है, ब ह ती, ठीक है, ये आपको सेकेंड लाइन में लिखना है। अब देखिए यहाँ पर निराला, तो यहाँ पर आपको लिखना है निराली, नी रा ली, ठीक है, इस तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। सब में ई की मात्रा लगानी है बस। ये देखिए चलती में लग गया, यहाँ इसमें लग गया और ये निराली में लग गया, ठीक है। इस तरीके से आपको मात्राएं लगानी और यहाँ यहाँ लिखना है। तो आइए बच्चों अब हम नेक्स्ट पर चलते हैं। अब यहाँ देखेंगे, यहाँ पर भी बस यही है लगता, तो यहाँ पर ल ग ती, ठीक है, ये ला है, ठीक है ना, लगती। अब देखिए आप नेक्स्ट काला, तो यहाँ पर आएगा काली, का ली, ठीक है, इस तरीके से आपको लिखना है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया बच्चों। अब देखिए नेक्स्ट आप ब शब्दों को सही क्रम में लिख कर वाक्य बनाइए, ठीक है। अब हमें इन्हें सही क्रम में लिखना है। तो यहाँ देखिए आप सब भर ताल तलैया जाते, तो यहाँ पर आगे पीछे दिया गया है, तो हमें आगे पीछे नहीं, हमें यह आगे पीछे दिया गया है तो हमें यहाँ पर सही करना है। तो देखिए आपको मैं कहानी में ऐसी टिक लगा देती हूँ ताकि आपको आसानी होगी यहाँ पर लिखने में। तो देखिए यहाँ पर आप कहानी सब भर जाते ताल तलैया, देखिए फर्स्ट में ही मिलेगा ये बरसात के बारे में। ये देखिए यहाँ पर ताल तलैया सब भर जाते, ठीक है, बस यही लाइन आपको वहाँ पर लिखना है, ताल तलैया सब भर जाते। ये देखिए यहाँ पर फर्स्ट लिख लेना आप ताकि आपको ध्यान में रहे और आप अच्छे से लिख लो, ताल तलैया सब भर जाते, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। अब नेक्स्ट लाइन देखेंगे हम।
अब देखिए यहाँ पर भाए सबको सुनहरी धूप, तो देखिए यहाँ पर भी आगे पीछे दिया गया है, ठीक है, तो इसे भी हमें सही करना है। तो देखिए यहाँ पर भाए सबको सुनहरी धूप, तो यहाँ मतलब हमें ध्यान रखना है कि यहाँ पर सर्दी यानी कि सर्दियों के बारे में, तो भाए सबको सुनहरी धूप, तो यहाँ देखिए आप धूप सुनहरी सबको भाए, ठीक है, ये आप टू यानी कि सेकंड लिख के वहाँ पर आप उसके नीचे जो डैश डैश दिया गया है ऐसा डैश डैश वहाँ पर आपको लिखना है, ठीक है। और ये लाइन आप टिक लगा लीजिए अपनी बुक में और लिख लेना, ठीक है, धूप सुनहरी सबको भाए। अब नेक्स्ट पर चलते हैं हम। अब हमारा आखिरी बचा है थर्ड, ये देखेंगे आप यहाँ पर प्यास पसीना बाहें सताती, तो यानी कि ये भी गलत है, आगे पीछे दिया गया और यहाँ पर आपको लिखना है जो मैंने टिक लगवाया है, ठीक है। तो प्यास पसीने पसीना बाहें सताती, तो यहाँ पर गलत दिया गया, हमें यहाँ से सही करना है। देखिए यहाँ पर आप, ये देखिए आप यहाँ पर, ये देखिए बाहें पसीना प्यास सताती, तो ठीक है ये सही है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको लिखना है। ये देखिए आपका थर्ड, ठीक है, तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया। वहाँ पर जहाँ पर डैश डैश दिया गया है ऐसे, वहाँ पर आपको ये लिखना है, ठीक है। अब देखिए अब नेक्स्ट पर चलते हैं हम। यहाँ तक हुआ हमारा कंप्लीट। अब देखिए यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ सर्दी गर्मी और वर्षा से संबंधित चित्र दिए हैं, उनसे उनसे संबंधित तीन तीन वाक्य लिखिए। तो उनसे संबंधित हम तीन तीन वाक्य लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए तीन तीन वाक्य लिखना है, तो ठीक है आप चित्र देखिए, यहाँ पर देखिए ये है सर्दियों का चित्र, सर्दी, ठीक है। तो सर्दी के के चित्र, तो हम वहाँ से तीन वाक्य यानी कि तीन लाइन ले लेंगे हम, यहीं से मिल जाएगी हमें हमारी कहानी में ही। तो देखिए यहाँ पर आप सर्दी, ये देखिए यही चित्र है ना वहाँ पर, ये देखिए आप ध्यान से, यही चित्र वहाँ पर भी बना हुआ है। और ये देखिए सर्दी, तो बस आपको यहाँ से लिखना है एक लाइन, दो और ये तीन, बस तीन बहुत है। शीत पवन से तन थरथराए, धूप सुनहरी सबको भाए, रात बड़ी दिन छोटे आए। बस यहाँ तक आपको करना है, सिर्फ तीन लाइन लिखनी है आपको, मतलब यहाँ से यहाँ तक। तो ठीक है, एक हुआ हमारा टॉपिक कंप्लीट।
ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो नेक्स्ट चित्र हमारा कौन सा दिया गया है वो हमें देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे तो आपको मैंने बता दिया है, ठीक है, वहाँ पर सर्दी में जो टिक लगा है वही आपको फर्स्ट फर्स्ट लाइन यहाँ, सेकंड यहाँ और थर्ड यहाँ, इस तरीके से लिखनी। अब देखिए हम, अब आपको चित्र पहचानना है, क्या ये चित्र कौन सा है? ये चित्र तो गर्मियों का है, तो ठीक है हम गर्मियों में जाएंगे। यहाँ देखिए आप, ये देखिए, क्या यही चित्र वहाँ पर बना है? आप चित्र को ध्यान से देखिए, यही चित्र वहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। तो बस यहाँ से हमें तीन लाइन लेनी है, यहाँ से तो यहाँ तक। फर्स्ट, चले आंधियाँ धूल उड़ाती, लू चलती तन को झुल झुलसाती, ठीक है, बाहे पसीना प्यास सताती। बस ये तीन, सिर्फ तीन वाक्य लिखना है वहाँ पर हमें। तो आपको तीन वाक्य लिखना है ना, तो बस मैंने तीन वाक्य आपको यहाँ से यहाँ तक टिक लगा के दे दिए, बाकी आपको सेम वही वहाँ पे उतारना है, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर, क्या हमारा थर्ड कौन सा है? अब देखिए यहाँ पर थर्ड, ये देखेंगे आप यहाँ पर, ये देखिए बारिश का, यानी कि बारिश के बारे में दिया गया है। तो बस यहाँ पर भी हमें तीन वाक्य लिखना है, तो बस हम वहाँ से ही ले लेंगे तीन वाक्य, जो मैं आपको टिक लगा देती हूँ, आप वही तीन लिख लेना। अब यहाँ देखिए बारिश, यही लड़की वहाँ पर बनी हुई है ना चित्र। अब देखिए आप यहाँ से लगाएंगे वन टू थ्री, सिर्फ तीन लाइन यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको लिखना है। काले बादल उमड़े आते, रिमझिम रिमझिम वर्षा लाते, ताल तलैया सब भर जाते। बस तीन, सिर्फ तीन लाइन लिखनी है हमें, ठीक है, तीन वाक्य। तो यहाँ तक हमारा कंप्लीट हुआ बच्चों। तो आपको समझ में आ गया कि वो लाइन आपको कहाँ, ये देखिए यहाँ पर आप देखेंगे ये डैश डैश दिया गया है ना, यहाँ पर हमें एक एक लाइन लिखनी है, फर्स्ट यहाँ, सेकंड यहाँ और थर्ड यहाँ, इस तरीके से हमें लाइन लिखनी है। अब चलते हैं नेक्स्ट पर। अब देखिए आप यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट, कविता याद कीजिए और कक्षा में सुनाइए। तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर सूरज तपता धरती जलती, मतलब सूरज तपता धरती जलती, गर्म हवा जोरों से चलती, जब गर्म गर्म हवा जोरों से चलती, तन से बहुत पसीना बहता, तन तन से यानी कि शरीर, शरीर से बहुत पसीना बहता, हाथ सभी के, हाथ सभी के पंखा रहता। तो बताइए ये कौन सा सीजन है? तो ये सिंपल सी बात है, ये कौन सा सीजन है? अब बजे हमारा शरीर गर्मी से तपता है और सूरज तपता है और धरती जलती है, ये आपको ध्यान रखना है। गर्म हवा जोरों से, यानी गर्म गर्म लू नहीं चलती है, हमारे चैप्टर में भी दिया गया था, ठीक है। तो आपको यहाँ तक समझ में आया, मतलब ये हमारा कौन से सीजन के बारे में। तो यहाँ हम लिखेंगे गर्मी, बस इतना सा हमें ध्यान रखना है, लिखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, गर्मी, ठीक है। ये सारी चीज़ें गर्मी में ही होती है। तो देखिए यहाँ तक हुआ कंप्लीट। अब देखिए आप यहाँ पर आरे बादल काले बादल, मतलब आरे बादल काले बादल, आ रहे बादल काले बादल, गर्मी दूर भगा रे बादल, रिमझिम रिमझिम बूंदे बरसा बादल, छम छम पानी बरसा बादल। यानी कि ये कौन सा है, हम यहाँ लिखेंगे बारिश, ठीक है। ठीक है, यहाँ लिखेंगे ना, मतलब हमें ये पता रहना चाहिए कि ये कौन सा सीजन है, यानी कि कौन सी ऋतु है। तो ये हमें पता चल गया है कि ये बारिश का है, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पर। ये देखिए, अब यहाँ पर देख सकते हैं आप, लेकर अपने हाथ साथ दीपावली, ठीक है, लेकर अपने साथ दिवाली, सर्दी आई बड़ी निराली, ठीक है। शाम सवेरे सर्दी लगती, पर स्वेटर से है वह भक्ति। तो आपको कौन सा, ये कौन सा सीजन है, यूं ही समझ में आ गया होगा, ये सर्दियों का सीजन है, ठीक है, सर्दियों का सीजन है ये। बस आपको ध्यान रखना है कि ये कौन सा सीजन है, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा हुआ कंप्लीट। अब हम आते हैं यहाँ पर, अब करने की बारी, सर्दी से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, चर्चा कीजिए। तो ठीक है, यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। बरसात में क्या सावधानी रखनी चाहिए, बरसात में क्या सावधानी रख, तो देखिए यहाँ पर आप, बरसात में हमें क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो बरसात में हमें ये सावधानी रखनी चाहिए कि हमें बारिश से बचना चाहिए, गीले से बचना चाहिए, कीचड़ से बचना चाहिए, ये सारी सावधानी हमें रखनी चाहिए, ठीक है। और छाता लेकर हमेशा जाना चाहिए, रेन कोट पहनना चाहिए, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट पर, सर्दी, गर्मी और बरसात के मौसम में कैसे कपड़े पहनते हैं, चर्चा कीजिए। तो कैसे कपड़े पहनते हैं, अब हम बात करते हैं सर्दी की। तो सर्दी की बात करते हैं तो सर्दी में हमें मोटे कपड़े पहनना चाहिए ताकि हमें सर्दी ना लगे, यानी कि हमें ठंड ना लगे। अब हम आते हैं गर्मी। अब हम गर्मी की बात करते हैं तो गर्मी में हमें सूती कपड़े पहनना चाहिए, ठीक है, ताकि हमें गर्मी ना लगे। तो बच्चों यहाँ तक आपका क्लियर हुआ। अब देखिए आप यहाँ पर सूरज और बादल का चित्र बनाकर रंग भरिए। आपको यहाँ पर सूरज और बादल का चित्र बनाना है और रंग भरना है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया बच्चों। तो आज हमारा chapter 12, chapter 12 हमारा chapter 12 का part 2 कंप्लीट हुआ। chapter 12 का part 2 कंप्लीट हुआ हमारा। तो गुड बाय बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम। Thank you.